Welcome friends, आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं कि यूपीटीए जिसको AGTA कहते हैं, इसकी वैकेंसीज आ गई हैं और इतने टाइम तो हर जगह पे इसी की ही चर्चा है। agriculture के जो भी ग्रेजुएट बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसलिए इस वैकेंसी का काफ़ी महत्व है। आप लोगों के लिए इसका एक बैच ऑफलाइन लेके आए हैं हम लोग, इसकी चर्चा आज करेंगे। यूपी AGTA जिसको आप पदनाम कहेंगे कृषि प्राविधिक सहायक, कृषि प्राविधिक सहायक agriculture technical assistant, ये इसका पदनाम है। इसकी वैकेंसी आई हुई है जिसमें कुल पदों की संख्या आप देखेंगे तो कुल पदों की संख्या आपकी ये चौंतीस सौ छियालीस पद हैं जिनके लिए आवेदन करना है आप लोगों को। ये संख्या अनाउंस्ड हुई है। इसके आवेदन की जो तिथि है, फॉर्म सबमिशन डेट जो है वो एक पाँच दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट है। एक पाँच दो हज़ार चौबीस से ये फॉर्म फिलिंग आपकी शुरू हो जाएगी और ये इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक फॉर्म आप भर सकते हैं। इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक ये फॉर्म आप भर सकते हैं। और अगर फॉर्म भरने में कुछ करेक्शन है, कोई आपको आ, इसमें अबंडेंट करना है तो ये सात छः दो हज़ार चौबीस तक करेक्शन डेट है, संशोधन तिथि है, ये आप संशोधन कर सकते हैं। कुछ इसमें आयु सीमा भी है, आप देखेंगे 40 वर्ष की आयु सीमा घोषित है। इसमें एज लिमिट 40 वर्ष है मैक्सिमम, और 21 वर्ष जो है ये आपकी होनी चाहिए एक सात तक। ये कैलेंडर वर्ष से एक सात तक जो है एक जुलाई को 21 वर्ष हो जानी चाहिए। ये दोनों गणनाएं इसी एक जुलाई से ही मान्य होंगी। इसमें पेट अनिवार्य किया गया है, जिसमें UPSSSSC का 2023 का पेट, जिन्होंने भी ये 2023 का पेट दिया है वो इसमें एलिजिबल हैं, ये फॉर्म भर सकते हैं। और जीरो नंबर ना हो, खाली बस माइनस में ना हो और जीरो नंबर ना हो, एक नंबर भी है, जीरो के ऊपर है, कुछ भी है तो आप एलिजिबल हैं, आप ये फॉर्म भर सकते हैं। और एक अदर स्टेट स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए प्रतिबंधित है, कैन नॉट अप्लाई, वो नहीं कर सकते हैं, छात्रों के लिए प्रतिबंधित हैं अदर स्टेट के जो छात्र हैं।
आप शैक्षिक अर्हता कहेंगे, क्वालिफिकेशन है बीएससी agriculture, क्वालिफिकेशन इसमें बीएससी agriculture मांगी गई है, बीएससी agriculture और इससे समकक्ष जैसे हॉर्टिकल्चर भी। अब ये ऑनर्स की डिग्री हो या खाली बीएससी agriculture हो, दोनों मान्य हैं। ऐसे ही इसमें हॉर्टिकल्चर में भी है, चाहे ऑनर्स हो चाहे प्लेन हो, मान्य है। फॉरेस्ट्री है, बीटेक agriculture वाले भी भर सकते हैं, बीएससी होम साइंस वाले भी भर सकते हैं, और कहीं-कहीं इसको कम्युनिटी साइंस भी कहते हैं, तो बीएससी होम साइंस वाले भी भर सकते हैं बच्चे। एक चीज़ इसमें थोड़ा सा ध्यान देने वाली है, बीएससी होम साइंस के वही बच्चे इसमें भर सकते हैं जो कृषि विश्वविद्यालय डिग्री दे रहा है। अगर कोई कृषि विश्वविद्यालय डिग्री दे रहा है बीएससी होम साइंस की, तो वो बच्चे इसको फॉर्म को भर सकते हैं। आपका जो एग्ज़ाम है ये दो घंटे का एग्ज़ाम होगा, दो घंटे का है। टोटल नंबर आप क्वेश्चन हंड्रेड होंगे, सौ क्वेश्चनों का पेपर होगा, दो घंटे के लिए होगा, और every question will be one mark of one marks, एक नंबर का हर क्वेश्चन होगा with negative marking of point two five, मतलब एक बटे चार दशमलव दो पाँच नंबर कटेंगे अगर आपका एक क्वेश्चन गलत होता है तो। एक बटे चार की निगेटिव मार्किंग मार्किंग है। अब आएंगे विषयों के बाद बारे में बात करेंगे, तो इसमें आपके जो एग्ज़ाम आपका है ये तीन भाग हैं इसमें, सेक्शन वन, सेक्शन टू और सेक्शन थ्री, भाग एक, भाग दो, भाग तीन। भाग एक में क्या क्या आना है आपका, एक ये फसल विज्ञान, एग्रोनॉमी नहीं कहेंगे, फसल विज्ञान है ये, ठीक। फसल विज्ञान से आपके 25 क्वेश्चन आने हैं और एक को नंबर का एक क्वेश्चन है तो 25 क्वेश्चन की मार्किंग 25 नंबर की है, ठीक। दूसरा आपका है जैव तकनीकी, पादप प्रजनन व क्रॉप फिजियोलॉजी, फसल कार्यकी जिसको कहते हैं, ये 10 नंबर का है और एक क्वेश्चन एक नंबर का, 10 क्वेश्चन आने हैं। थर्ड है मृदा एवं जल प्रबंध, 15 क्वेश्चन आने हैं, उसी तरह 15 नंबर के। नेक्स्ट कृषि प्रसार एक्सटेंशन का भी पांच क्वेश्चन आएगा, पांच क्वेश्चन पांच नंबर के हैं। नेक्स्ट आपका है कृषि अर्थशास्त्र एवं योजनाएं, ये पांच क्वेश्चन आने हैं पांच नंबर के।
और इसमें जो छठा है वो आपका है पशुपालन एवं दुग्ध विज्ञान। ये भी पाँच क्वेश्चन है और पाँच नंबर के ही हैं। ठीक, अब आप आ जाएँगे सेक्शन टू, भाग दो में। इसमें कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी की अवधारणा एवं इस क्षेत्र में समसामयिक प्रौद्योगिकी विकास एवं नवाचार का ज्ञान, मतलब कंप्यूटर से संबंधित आपकी क्वेश्चंस आएँगे इसमें। नेक्स्ट है आपका भाग तीन, उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी। ये आपका जो कंप्यूटर वाला था ये पंद्रह क्वेश्चन आने हैं और ये जो जिसको आप यूपीजीएस कहेंगे, उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी, ये बीस क्वेश्चन का आएगा। तो बीस क्वेश्चन आएँगे तो टोटल बीस नंबर हो गए। इस तरह से सौ क्वेश्चन का पेपर है और सौ नंबर का ही है। माइनस मार्किंग एक बटे चार आप जान रहे हैं। नेक्स्ट आपको थोड़ा ब्रीफ में देखिए, जो भाग एक था, लोगों ने इस तरह से बहुत जानकारी है, आप लोगों ने इसका नोटिफिकेशन भी देखा होगा, उसमें दिया हुआ है, हम आपको यहाँ पे डिस्कस किए ले रहे हैं। जिसको क्रॉप साइंस फसल विज्ञान कहा था, उसमें आप देखेंगे कि क्या क्या आ रहा है। बहुत ध्यान से इसको समझिएगा आप लोग। कारण ये है कि ऑनलाइन बैच बहुत हैं, हर जगह चल रहे हैं, ठीक। ऑब्जेक्टिव डिस्कशन करेंगे, उसमें आप चर्चित रहेंगे, लेकिन बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। क्यों? पर्टिकुलर एक चीज, एक क्वेश्चन याद करके बिगड़ा पार नहीं होना है। आपको नॉलेज होगा, उससे संबंधित ढेर सारे क्वेश्चन हैं, आप अपने आप ही उसको सॉल्व करेंगे। और जो प्रैक्टिस है क्वेश्चन की, वो तो मिलनी ही मिलनी है। तो सबसे बड़ी बात है, अब जैसे फसलों का वर्गीकरण, फसल विज्ञान में, क्रॉप साइंस में फसलों का वर्गीकरण, प्रदेश में उगाई जाने वाली प्रमुख खाद्यान्न, दलहनी, तिलहनी, मिलेट्स, रेशेदार, नकदी फसलें, मसाले एवं चारे वाली फसलें, फल, फूल, सब्जी तथा प्रमुख फसलों की खेती की उत्पादन तकनीक एवं सस्य क्रियाएं। पूरा डिटेल, क्रॉपिंग पूरी, बेसिक नॉलेज पूरा होना चाहिए। वो बच्चे जो बेसिक नॉलेज नहीं है जिनके पास, वो क्वेश्चन याद कर लेंगे, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे, लेकिन अगर उस क्वेश्चन को थोड़ा सा भी घुमाया जाएगा, पूछने का तरीका बदल दिया गया या क्वेश्चन से आंसर और आंसर से क्वेश्चन बना दिया गया, तो वो भ्रमित हो जाएँगे, क्योंकि बेसिक नॉलेज बहुत ज़रूरी है। तो बेसिक नॉलेज की प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए, बेसिक नॉलेज होना चाहिए। इसलिए ये पूरा जो है क्रॉप साइंस आपकी, ये सब बेसिक चीज़ें हैं। नेक्स्ट टॉपिक इसमें है फसल कटाई उपरांत उपज प्रबंध। ठीक है, उपज प्रबंध, ये भी मैनेजमेंट आपको पढ़ना है इसमें, ये भी आपको तभी आएगा जब इसकी पूरी विधिवत जानकारी आपको होगी। और देखिए ये पार्ट वन ही है आपका, सेक्शन वन ही चल रहा है, भाग एक। अब इसमें फल एवं सब्जी भी है, संरक्षण और प्रोसेसिंग, ठीक है, प्रिजर्वेशन भी है। तो ये पूरा जो है फल सब्जियों का खेती भी है और उसके प्रोसेसिंग भी है, और इसका जो है आपका जितना ये क्या कहते हैं संरक्षण सब डिटेल है सब्जी की और फलों की, ये आपको आनी चाहिए। ये आप बेसिक नॉलेज से ही ले पाएंगे, खाली ऑब्जेक्टिव पढ़ने से इसमें काम नहीं चलना है। नेक्स्ट पे आ जाइए, फसल चक्र के सिद्धांत, ये भी आपका बेसिक ही है पूरा। फसल प्रणाली एवं खेती के प्रकार तथा शुष्क कृषि, ड्राई फार्मिंग, और ये आपका एग्रीकृत एकीकृत फसल प्रणाली, बहुफसली, अंतःफसली, प्राकृतिक खेती, जैविक खेती का महत्व एवं प्रकार। आपकी जैविक खेती है, आजकल चर्चा में भी है, इससे क्वेश्चन मिलेंगे आपको। महत्व एवं प्रकार, सामाजिक एवं आर्थिक उपयोग, इन सब चीजों का सामाजिक और आर्थिक उपयोग फसलों का। नेक्स्ट आप आइए सीड साइंस में आएंगे, बीज का महत्व, प्रकार एवं उत्पादन। बीज का प्रकार, महत्व, उत्पादन, ये आपको है सीड साइंस से है। कितने प्रकार के बीज होते हैं, टैगिंग क्या क्या है, कौन से सीड के लिए कौन सा कलर चाहिए, ये सब आपको विधिवत चाहिए। ठीक, पढ़ा है, बहुत अच्छा रिवीजन है और अच्छा, आप इसको एक बार प्रैक्टिकली पढ़ेंगे बेसिक से लेके डीप तक तो आपको बहुत अच्छा होगा, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी बहुत दिन बाद आई है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसमें कहीं आपको इधर उधर करके फंस के या थोड़े से लालच में जाके आपको परेशान नहीं होना है। फिर अपॉर्चुनिटी कब आएगी ये तो ऊपर वाला ही जानेगा। ठीक, अब आप देखेंगे नेक्स्ट सीड साइंस का क्या, बीज शोधन की विधियां एवं महत्व, ये भी आपका सीड साइंस से ही है। तो ये स्पेशलिस्ट टीचर आपको कवर कराएंगे हमारे यहाँ, जैसे सीड साइंस है, हॉर्टिकल्चर है, एग्रोनॉमी है, आपको सब विधिवत बेसिक से लेके डीप नॉलेज तक सब कुछ मिलेगा। ऑफलाइन में पूरा कवर होगा, अच्छी हेल्दी क्लास चलेगी। ठीक, नेक्स्ट आप देखिए आ, हाँ, कृषि रक्षा के सामान्य सिद्धांत, ठीक, उद्देश्य एवं इसका महत्व एवं उसमें प्रयोग होने वाले मुख्य उपकरण, ठीक है, स्प्रेयर, बाकी चीज़ें हैं जो उपकरण हैं, उन सारी उपकरणों की जानकारी होनी चाहिए। इंजीनियरिंग से थोड़ा सा संबंधित है पूरा ये। रसायनों का नाम, एकीकृत नासी जीव प्रबंध, ये सब आपको पढ़ना है, मैनेजमेंट पूरा देखना है। प्रमुख फसलों के कीट एवं रोग तथा उसका प्रबंध, आप एंटोमोलॉजी में चल रहे हैं इतने टाइम, ये सारा आपको मालूम होना चाहिए। हर फसल के प्रमुख कीट क्या हैं, साइंटिफिक नेम से लेके डैमेजिंग स्टेज तक पूरा सब कुछ विधिवत आना चाहिए। ये आप तभी समझ पाएंगे जब उस फसल की डिटेल पूरी जानते होंगे और फसल, कीट, मैनेजमेंट सब विधिवत आप पढ़ेंगे तब। उपज भंडारण की विधियां, सिद्धांत तथा भंडारण व उपज की गुणवत्ता को प्रभावित करने वाले कारक तथा उनका प्रबंध, ये सारी चीज़ें आप हमारे पिछले वीडियो में यूट्यूब पे भी देख सकते हैं, विधिवत किस तरह से डिस्क्राइब किया गया है, पढ़ाया गया है। ये सारी चीज़ें यहाँ पूछी जाएंगी, आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए। मैं बार-बार कह रहा हूँ कि बेसिक नॉलेज लेके ही आप क्रैक कर पाएंगे इस एग्ज़ाम को, इसलिए बेसिक नॉलेज और ये डिटेल जरूरी है। नेक्स्ट आइए, biotechnology, plant breeding and crop physiology, जैव तकनीक, पादप प्रजनन व क्रॉप फिजियोलॉजी, कार्यकी जिसको कहते हैं आप, ये एक आपका पोर्शन है, इससे भी पूछा जाएगा। जैव विज्ञान का कृषि में महत्व एवं उपयोग, ठीक है। नेक्स्ट है अनुवांशिकी एवं पादप प्रजनन के सिद्धांत, उपयोग एवं महत्व। प्रकाश संश्लेषण बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है। श्वसन, वाष्पोत्सर्जन, पौधों की एनाटॉमी एवं मेटाबॉलिज्म, ये पोर्शन भी आपका बहुत अच्छा है, इससे भी अच्छे क्वेश्चन आएंगे। ब्रीफ में विधिवत आपको पढ़ना है, हम पढ़ाएंगे, ऑफलाइन बैच में पूरा कवर होगा आपका ये सब। नेक्स्ट आप आगे आइए, देखिए मृदा एवं जल प्रबंध, soil and water conservation. Paper बहुत अच्छा डिसाइड किया गया है, agriculture का पूरा पोर्शन आ रहा है। आप लोग देख रहे हैं कि बीस क्वेश्चन आपके जो आने हैं जीएस के और कंप्यूटर के पंद्रह, इसके अलावा agriculture ही सब कुछ है इसमें और पूरा agriculture लगभग कवर किया गया है। अब देखिए सॉइल एंड वाटर कंजर्वेशन के क्या है, मृदा के गुण, इसके अवयव, मृदा बनने की प्रक्रिया, मृदा अपरदन सॉइल इरोजन के प्रकार एवं इसकी रोकथाम के प्रभावी उपाय। इरोजन कितने प्रकार के होते हैं, मैनेजमेंट, इसको रोकने के तरीके, ये सब डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में आप पढ़ेंगे और ऑब्जेक्टिव फॉर्म में इसे सॉल्व करेंगे। दोनों काम आपका बैच में होगा। नेक्स्ट है मृदा में पाए जाने वाले आवश्यक पोषक तत्व, महत्व तथा कमी से होने वाले विकार। ठीक, किस तत्व की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, कौन सी बीमारी होती है, क्या उसके लक्षण हैं, किस तत्व के लक्षण प्लांट पे कहाँ पे पहले दिखाई देंगे, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। उर्वरकों का वर्गीकरण एवं पोषक तत्वों की मात्रा तथा उपयोग की विधियां, ये सब डिटेल इसमें आना है। फर्टिलाइजर का इसमें डिटेल है, ये यहाँ आएगा। नेक्स्ट देखिए, एकीकृत पोषक तत्व प्रबंध, जैव उर्वरक, जैविक खादों के प्रकार, महत्व एवं लाभ, ये भी आपको पढ़ना है। मृदा सर्वेक्षण, मृदा नमूना लेने की विधि तथा मृदा संरक्षण तकनीक, ये भी आना है। सॉइल सैंपल कैसे लेते हैं, क्या तकनीक है, ये सब पढ़ना है आपको। सिंचाई के साधन, इरिगेशन के मेथड क्या है और क्या-क्या साधन है उसके, ये पढ़ना है। विधियां हैं, मेथड और उससे लाभ, क्या लाभ है। जल निकास, ड्रेनेज पढ़ना है आपको। जल निकास की मूल अवधारणा एवं विधियां, जल निकास कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, surface drainage, sub surface drainage, ये सब पढ़ना आपको, जिसको भूमिगत जल निकास, ये सारी चीज़ें पढ़नी है आपको। जल संचयन क्षेत्र प्रबंध, ये भी पढ़ना आपको, जिसको वाटर शेड मैनेजमेंट कहते हैं, जल संचयन क्षेत्र प्रबंध, ये पढ़ना है आपको। प्रदूषण के बारे में पढ़ना है, प्रदूषण के प्रकार एवं पर्यावरण संरक्षण, ठीक, ये डिटेल पढ़नी है आपको। बीएससी के कोर्स में आपका पूरा है ये सब।
ठीक, ये डिटेल लेके ही आपका एक बड़ा हेल्दी रिवीजन मानिए इसको। जितने दिन ये बैच चलेगा अच्छे से विधिवत पूरा डिस्क्रिप्टिव वे में पढ़ेंगे और उसके साथ साथ रिवीजन, ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन ये सब चलेगा, तभी ये काम आपका आसान होगा। अब आ गए agriculture एक्सटेंशन, प्रसार, कृषि प्रसार में आ जाइए। एक्सटेंशन मतलब कृषि प्रसार एवं ग्रामीण विकास के सिद्धांत, ये आपको पढ़ना है। एक्सटेंशन की विधियां, प्रसार विधि, दृश्य एवं श्रव्य साधन, उनका वर्गीकरण और महत्व, प्रशिक्षण, लक्षण, महत्व एवं प्रकार, भारत सरकार व प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई विभिन्न ग्रामीण विकास एवं किसानों के उत्थान के लिए योजनाएं, ये भी आपको पढ़नी है। ग्राम विकास के लिए कौन सी योजनाएं हैं और किसानों के उत्थान के लिए कौन सी योजनाएं हैं। नेक्स्ट आपका है कृषि अर्थशास्त्र एवं योजनाएं, agriculture economics and schemes. One trillion economy हेतु उत्तर प्रदेश का कृषि कार्य के माध्यम से योगदान। इतने टाइम बहुत ही बर्निंग है ये और इससे भी क्वेश्चन लिए जाएंगे। ये आपके लिए एक नया टॉपिक इसमें ऐड है जो कि अभी इतने टाइम सरकार का टारगेट भी है और ये इसमें पूछा जाएगा। कृषि संबंधित आर्थिक सुधार, कृषि जिन्सों के आयात एवं निर्यात की अवधारणा, ये आपको डिटेल पढ़नी है। नेक्स्ट है कृषि की योजना निर्धारण, कृषि सांख्यिकी के सिद्धांत, कृषि अर्थशास्त्र का सिद्धांत एवं उपयोगिता, फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी, खूब बर्निंग पॉइंट है, इससे अच्छे क्वेश्चन आएंगे, ये भी आपको पढ़ना है। कृषि विपणन, ये है आपको पढ़ना है, ये डिटेल है। इस तरह से आपका ये टॉपिक है। नेक्स्ट आपका है डेयरी एंड एनिमल हस्बेंड्री, पशुपालन एवं दुग्ध विज्ञान, पशुपालन में काम आने वाली पशुओं की विभिन्न किस्में, पोषक प्रबंध, दोनों चीज वैरायटियां जो हैं जो पशुपालन में काम आ रही हैं पशुओं की, वो और उनका पोषक प्रबंध, पशु प्रजनन उद्देश्य एवं विधियां, पशु प्रजनन के क्या उद्देश्य हैं, उनकी क्या-क्या मेथड हैं, क्या-क्या विधियां हैं, दुग्ध उत्पादन एवं वितरण, कुक्कुट पालन, मुर्गी पालन जिसको कहते हैं, एवं मत्स्य पालन, मछली पालन, मधुमक्खी पालन, रेशम कीट पालन, ये आपका कोर्स में है, ये पूछा जाएगा। पशुओं की प्रमुख बीमारी, लक्षण, निदान एवं उपचार, ये सारी चीजें कोर्स में सम्मिलित हैं, आपको पढ़नी है। यहाँ से आपका सेक्शन टू शुरू होगा, भाग दो। इसमें कंप्यूटर की डिटेल पूछी जानी है। कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी की अवधारणाओं एवं इस क्षेत्र में समसामयिक प्रौद्योगिकी विकास एवं नवाचार का ज्ञान। अब इसमें कंप्यूटर की डिटेल, सूचना तकनीक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंटरनेट एवं वर्ल्ड वाइड वेब जिसको डब्ल्यू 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 लिखते हैं आप लोग, का इतिहास, परिचय एवं अनुप्रयोग, ये चीजें इसमें आएंगी, पूछी जाएंगी। सामान्य ज्ञान जो जनरल नॉलेज कंप्यूटर के बारे में होगा, हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर के बारे में, इनपुट एवं आउटपुट के बारे में होगा। नेक्स्ट आपका जो है आगे इनपुट आउटपुट था, आगे आ गया इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या है, आईपी एड्रेस क्या है, आईटी गैजेट एवं उनका अनुप्रयोग, ईमेल आईडी बनाना एवं ईमेल आईडी का प्रयोग, संचालन, ये सब है, इससे डिटेल है, इसको इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। प्रिंटर, टैबलेट एवं मोबाइल का संचालन, ठीक, चलाना किस की से क्या होता है, किस की से क्या होगा, ये डिटेल आपको पूछी जा सकती है। Word processing, MS Word जिसको कहते हैं, एवं Excel Word, Excel, MS Excel जिसको कहते हैं, एक्सेल प्रोसेसिंग के महत्वपूर्ण तत्व, ये आएंगे। Operating system, social networking, e governance, ये सारी चीज़ें कंप्यूटर से संबंधित हैं जो आपको पूछी जाएंगी। इसका भी कोर्स आपको यहाँ पे कराया जाएगा ऑफलाइन। डिजिटल वित्तीय उपकरण और अनुप्रयोग, भविष्य के कौशल और साइबर सुरक्षा, कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में होने वाले तकनीकी विकास एवं नवाचार, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, Big data processing, deep learning, machine learning, internet of things तथा भारत तथा इस क्षेत्र में भारत की उपलब्धियां। ये कोर्स में आपके हैं, ये कंप्यूटर से संबंधित चीज़ें हैं जो आप जानेंगे। भारत की उपलब्धियां इसमें क्या-क्या हैं, सुपर कंप्यूटर, ये सब क्या-क्या, भारत कहाँ-कहाँ पहुँच चुका है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़नी है। भाग तीन, सेक्शन थर्ड जो आपका है उसमें क्या है, उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी, जो यूपीजीएस कहते हैं, ये आपका आएगा। उत्तर प्रदेश का इतिहास, इस प्रश्न पत्र में उम्मीदवार जो हैं, जो आप भर रहे हैं फॉर्म, जो बच्चे हैं उनसे क्या पूछा जाएगा, उत्तर प्रदेश का इतिहास, संस्कृति, कला, वास्तुकला, त्योहार, लोक नृत्य, साहित्य, क्षेत्रीय भाषाएं, विरासत, सामाजिक रीत रिवाज और पर्यटन, भूगोल, परिदृश्य एवं पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, जलवायु, यूपी का जो क्लाइमेट है, यूपी का जो भूगोल है, इतिहास है, ये सब पूछा जाएगा इसमें। इससे संबंधित कुछ भी पूछ सकते हैं। जो कल्चर है यूपी का वो पूछा जा सकता है। मिट्टी, वन, वन्य जीव, खान और खनिज, अर्थव्यवस्था, कृषि, उद्योग, व्यवसाय, रोजगार, राज्य व्यवस्था एवं प्रशासन तथा समसामयिक घटनाओं एवं विभिन्न क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश राज्य की उपलब्धियां, ये हैं आदि पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी यूपी पूरा कवर कर रहे हैं हर तरह से। इस तरह से ये आपका सिलेबस था पूरा। ये सिलेबस विधिवत ऑफलाइन यहाँ कवर कराया जाएगा। कोई जादू नहीं है कि सब पहले से पिटारा लेके कोई खोल के बैठा है कि हाँ हम दे देंगे आप पढ़ लेंगे, कुछ नहीं। आपको विधिवत कायदे से ऑफलाइन बैच पढ़नी है, रेगुलराइज रह के पढ़ना है, डीप नॉलेज लेना है, बेसिक नॉलेज लेना है, जो ऑफलाइन में ही संभव है। ऑनलाइन में आप लोग कर रहे हैं, जान रहे हैं। ओनली ऑफलाइन बैच है हमारा, जिसकी फीस ऑफलाइन बैच की छः हज़ार रुपये निर्धारित है हम लोगों की। ये छः हज़ार ऑफलाइन बैच रहेगा, जिसमें पूरा कोर्स कराएंगे हम आप लोगों को, टेस्ट भी लेंगे आपके और प्रैक्टिस सेट भी कराएंगे।
कुछ live practice session will be available on our YouTube channel Gyan coaching centre Kanpur. हमारा YouTube channel Gyan coaching centre Kanpur के नाम से ही है, आप देख रहे हैं। इसी चैनल पे प्रैक्टिस के लिए हम आपसे सेशन कुछ देंगे, जिस पे प्रैक्टिस देंगे, आपको कराएंगे। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो हम आपको इस पे डिस्कस करेंगे। वो चीज़ें सिर्फ आ, सीमित होंगी। ऑफलाइन बैच विधिवत पूरा होगा। इस बैच को ज्वाइन कर लेंगे आप लोग तो निसंदेह आप ये एग्ज़ाम क्रैक करेंगे और मिठाई हम और आप मिल के खाएंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच। ये सारी डिटेल है हमारे बैच की, ऑफलाइन की। ऑफलाइन बैच चालू कर दिया गया है, आप जल्द से जल्द ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.